आदे जी बात करें जैसे कि भोजप्री सिर्मा में जो भोजप्री फिल्में नहीं देखते हैं, अच्छे गाने नहीं शुकते हैं, वो लोग उठाते हैं भोजप्री में ऐसा है, भड़ता सुछता है, उनके क्या जबाब देना साहिए हैं? देखे, मैं जब से काम कर रही हूँ और मुझे शायद आठ साल हो चुके हैं यहां पर तब से लेके आज तक मैंने हमेशा से यही सोचा है कि मैं ऐसे फिल्म करूँ जो मैं अपने घर अपने परिवार के साथ बैठ के देख सकूँ और मेरे परिवार मुझे यह ना कहके जाए कि तुम क्या काम कर रही हूँ मेरे रिलेशन्स वाले या जो भी है तो हमेशा कोशिश रहती है कि हमारे जितने भी फीमेल हमारे फैंस है हमारे जो दर्शक है वो लोग देख सके फिल्म है और मैं कोशिश करती हूँ मैं परसनली कोशिश करती हूँ कि ऐसे फिल्मे ही मैं कर वो रहा गया था किने में मंपलब बहुत अश्रीलता है बदनाम हो जाओ गे ये वह सब बहुत कुछ मेरे पास भी मुझे मेरे लोगों ने बोला था तो लेकिन बात में मैं आई यहां पे लेकिन मैंने अपने काम अपने हिसाब से ही चुना कि मुझे वो सब चीजे नहीं करन तो मैंने अच्छे अच्छे फिलमें के और मैं धीरे धीरे भरते के कच्छंबे की चाल की तरह मैं वैसे कर रहे हूँ आज भी वैसे ही चल रही हूँ और बस कोशीश करती हूँ समयुर्ट हर चीज में ज्यादा एक्सपोज नहीं होता है, वो घरेलू टाइप के सॉंग्स होता है, तो मुवी के सॉंग्स कोई देखता नहीं है, लोग बोलते हैं कि मुवी के सॉंग्स नहीं चल रहे हैं, यहाँ पे हमारे जबोजपूरी के हमारे यहाँ पे लोग हैं, दर्शक हैं, कुछ लोग कि आप लोग और आप लोग ऐसे गाने बना रहे हैं उसमें पुस्री जाके पूछ सकती हूँ, अगर कुछ बोलने भी जाते हैं, तो सिधा ट्रॉल करते हैं, तो इससे अचा कि शांद रहो, मुँ बन रखो, कान, आख, मुँ सब बन करके रखो, काम करते जाओ, बस यही है, अब हम खुद से कोशिश कर सकते हैं, कि हम लोग ना करें, अब बाकी क आख भी जाते हैं, जो जो बन करके रहो, अपने काम पर ध्यांन दो, अपना काम करो, करते रो और अच्छे काम करो यह हम लोग किसी को परसनली जाके नहीं बोल सकते कि भाई मैंने कुछ नहीं किया है भाई मैंने कुछ नहीं किया मुझे बार बार लाई वाने की आदत नहीं है कि मैं सबसे बोलू कि और मैंने यह किया मैंने वो किया हर चीज कर गे तो सबसे तो इसमें क्या करना है कि अच्छे गाने को आप सब थोड़ा सा आगे आई और अच्छे गाने अच्छे वीडियो बन रहे हैं उसको सपोर्ट कीजिए और फिर देखिए कमाल हो जाए हमारे इंडस्ट्री में यूट्यूबर्स भी बहुत सारे है यूट्यूब वाले जो मतलब इतने अश्लील गाने अश्लील तरह से शूट किया जाता है हर चीज वो मिलियंस मिलियंस में है लेकिन यह पे एक लड़की साड़ी बैंके खड़ी है और अच्छे से रेडी हुई है उसको पसंद नहीं करेंगे लेकिन चोटे-चोटे कपड़ है कैसे भी शूट्स लिये जाएंगे कैसे भी शूट किया जाएगा विस्तर पे होगा जादा थर बैडरूम में ही गाने बनते हैं पता नहीं क्यों ऐसा सोचते हैं यह लोग पर उन लोगों को मिलियंस के व्यूज मिलेंगे तो फिर यह देखता कौन है हमारी ओडियंस ही अब ही न ही ओडियंस ही कि हम लोग अίνशा फैला रहे तो आप अस्टलीर्ता जो है उसी को सपोर्ट भी कर रहे तो फिर बोलने का फिर हकी नहीं है किसी को फिर आप लोग देखते जाएं जिसको जो देखना है देखिए तो फिर वो कमेंण्स ही क्यों करते हैं कि हम लोग अ क्लिफ माई बाप से जो गाना आया था इसको छोड़े जब रिलीच हुआ आंको तो तो मुझे लगता है कि भुश्पूरी के लगभग सारे नीर चैनल उसमें आप भी सामिल थे भुश्पूरी गौसिप भी हम देखे सब को रिड किये तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि सा को लोगों तक ज्यादा से ज्यादा पहुंचा है ताकि जब पोजेटिव हमारी बर चड़के बोलेगी तो निगेटिव अपने आप साइड होने लगेगी तो यह चीजे हैं मुझे बहुत अच्छा लगा इस बार जब हम गाना गाय थे और वन डे 3.5 मिलियन भी गया उसक से पता भी चलता है कि पब्लिक देखना क्या चाती है अभी क्या है कि हम लोग अच्छे गाने बनाते हैं जिसे यह बोली कि हम लोग सुट अच्छे से करते हैं लेकिन जो कुछ यूट्यूबर हैं जो गलत तरीका से दिखा करके अब जो न्यूज बन जाएगा तो तो होंगी कि आप लोग सिब सुनते हैं आप लोग देख नहीं रहें यहां पे कौन क्या है कौन कैसा है कौन क्या नहीं करता है कौन क्या करता है किसी को भी नहीं पता है इंडस्ट्री वाले जो हैं वही लोग जानते हैं तो किसी को भी आप लोग कमेंट्स करने से पहले-पहल और हम लोग अच्छी फिल्में बनाएं, कोशिश करते हैं, हमेशा हम लोग कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ लोगों की वज़से वो चीजे पूरा पानी में फैर जाता हैं, यहाँ पे लोग इतना पैसे लगाते हैं, इतनी फिल्में बनती हैं, इतना फाइनन्स करते हैं, लो जो पब्लिक हैं, दर्शों को इन चीजों से मतलब नहीं होती है, जो हमारे भोश्पूरी इंडर्शी से जुड़े हुए है, जो थोड़ा सा लगाव रहता है, लेकिन कुछ लोग है, उनके सो लोग उन्होंने कटा करके रखे होंगे, वही सो लोग और बाते फैलाएंगे, ह से इच्छे कामों को आप सराएं, और प्यार दें, और जो बुरा है, उसको प्लीज आप लोग बंद कराएंगे, जो प्लीज आप बंद कराएंगे,